आज हम इस वीडियो के माध्यम से आपको छत का ceiling plaster करने में कितना खर्च लगेगा बताने वाले हैं। हम 10 फीट बाई 10 फीट की छत का एग्जांपल ले रहे हैं। सबसे पहले हमें वॉल्यूम निकालना होगा। वॉल्यूम निकालने के लिए length into width into thickness का मल्टीप्लाई करना होगा। हमने Plaster की थिकनेस 6 एम एम ली हुई है। 6 एम एम को फीट में कन्वर्ट करेंगे तो 0.0196 फीट होगा। एम एम को फीट में कैसे कन्वर्ट करते हैं सीखने के लिए वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। अब इसका वॉल्यूम निकालेंगे। 10 multiply 10 multiply zero point zero one nine six equal to one point nine six ये वेट वॉल्यूम निकला। इसे हम ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करेंगे। ड्राई वॉल्यूम में कन्वर्ट करने के लिए 1.33 का मल्टीप्लाई करना होगा। 1.96 मल्टीप्लाई 1.33 equal to 2.60 cubic feet dry volume निकला। अब हमें रेशियो का पता करना होगा। हमने वन वन इस टू फोर का रेशियो यूज किया है, जिसका सम रेशियो फाइव होगा। अब सीमेंट की क्वांटिटी निकालने के लिए dry volume multiply part of cement divide करेंगे सम ऑफ रेशियो से। 2.60 मल्टीप्लाई 1 डिवाइड किया हमने 5 से equal to 0.52 cubic feet cement की क्वांटिटी निकली। अब इसे केजी में कन्वर्ट करेंगे। 0.52 multiply 40.78 equal to 21.205 KG cement की क्वांटिटी निकली। अब इसे बैग में कन्वर्ट करने के लिए हम इसे वन बैग ले रहे हैं, क्योंकि वन बैग से कम सीमेंट नहीं मिलता है। One bag equal to four hundred यानी कि चार सौ रुपये का हमारा सीमेंट हुआ। अब सैंड की क्वांटिटी निकालने के लिए dry volume multiply part of sand divide sum of ratio करेंगे। 2.60 मल्टीप्लाई 4 डिवाइड करेंगे 5 equal to two point zero eight cubic feet sand की क्वांटिटी निकली। हम इसे 3 क्यूबिक फीट ले रहे हैं। 3 मल्टीप्लाई सिक्सटी रुपए पर क्यूबिक फीट के हिसाब से वन हंड्रेड एट्टी रुपए का सैंड हुआ। लेबर की मजदूरी निकालने के लिए स्लैब का एरिया निकालना होगा। 10 feet into ten feet equal to hundred square feet. Labour rate हमने यहाँ पर पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लिया हुआ है। 100 multiply fifteen equal to one thousand five hundred रुपये। अब सभी खर्चों को एक साथ जोड़ लेंगे। चार सौ रुपये का हमारा सीमेंट लगेगा, एक सौ अस्सी रुपये का हमारा सैंड लगेगा, पंद्रह सौ रुपये का हमारा लेबर चार्ज होगा, जिससे हमारा दो हज़ार अस्सी रुपये का टोटल खर्च आएगा दस फीट बाई दस फीट की सीलिंग को Plaster कराने में। इस प्रकार की और भी वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए।